हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल मस्त। आज है मंडे और सुबह के बजे हैं 9। तो सबसे पहले तो आपको सभी को हैप्पी वाला मंडे। और मैं जैसे कि सुबह के सारे काम से फ्री होने के बाद में पूजा करने के लिए जा रही हूँ और अभी मंदिर भी जाना है। आज अन्वेषा का हॉलीडे है, यानी कि छुट्टी है स्कूल की, तो मैंने सोचा कि आज उसको लेकर के जाऊंगी। तो सुबह सुबह का ये जो काम रहता है ना, उर्ली वगैरह सजाने का, बड़ा अच्छा लगता है इस तरीके से सजाएं घर को। तो मैंने उर्ली वगैरह सजा दी, घर में पूजा कर ली और उसके बाद मैं आ गई हूँ मैं अन्वेषा के साथ में मंदिर। तो मंदिर में यहाँ पर पूजा करने के बाद में मैंने जल चढ़ाया, क्योंकि मंडे को अभिषेक करते हैं तो अच्छा लगता है। कभी-कभी आती हूँ, हमेशा नहीं आ पाती। उसके बाद में अन्वेषा ने भी पूजा कर ली और रास्ते में यहाँ पर इस तरह रोड साइड पर जो वेजिटेबल वाले बैठे होते हैं ना, बिल्कुल फ्रेश वेजिटेबल होती है इन लोगों के पास में। तो जब भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल लेनी होती है ना, तो मैं यहाँ आ जाती हूँ, क्योंकि वैसे तो मैं मंडी से मेरे यहाँ आती हैं सारी वेजिटेबल पूरे वीक की, लेकिन जब फ्रेश वेजिटेबल ग्रीन कुछ लीफी वेजिटेबल खाने का मन होता है ना, तो फिर मैं यहाँ से ले लेती हूँ। तो बस यहाँ पर से वेजिटेबल वगैरह लेने के बाद में कुछ फ्लावर्स वगैरह की शॉपिंग की और उसके बाद में आ गई मैं घर। और देखिए किस तरीके से मैंने वहाँ से जो फ्लावर्स लेकर के आई थी उससे ये वाली उर्ली सजाई है, ये फ्लावर पॉट सजाया।
छुट्टी का पूरा भरपूर फ़ायदा उठाया जा रहा है और ब्रेकफास्ट बनवाया जा रहा है। आज सारे दिन क्या क्या बनेगा आपके साथ में शेयर करूंगी। फ़िलहाल बनाया है ये उत्तपम, नारियल की चटनी, सॉस और ये जो मेरा मिक्स्ड मैंने प्री मिक्स बनाया था ना, उसका वाला मिल्क बनाया है। अन्वेषा को ब्रेकफास्ट दे के आती हूँ पहले।
ब्रेकफास्ट करने के बाद मैं अन्वेषा को घर पर ही छोड़ करके मैं आई हूँ यहाँ पर कुछ सामान लेने के लिए। सामान तो क्या, एक्चुअली मुझे लेनी थी यहाँ से कोकोपीट, और कोकोपीट तो एक बहाना था, मुझे देखना था यहाँ पर कुछ और नया कुछ आया हो तो। आप सभी को आज यहाँ का टूर भी कराना है, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं आई थी यहाँ पर तो मैंने आप सबके साथ में शेयर नहीं किया था। ये बहुत ही खूबसूरत सी एक फैक्ट्री है जहाँ के बारे में मैंने एक शॉर्ट्स भी आप सबके साथ में शेयर किया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर लाइट गई हुई थी, तो जैसे ही मैंने एंटर किया 10-15 मिनट में आ गई थी। ये बहुत बड़ी फैक्ट्री है और यहाँ पर होलसेल के रेट पर मिलते हैं आपको। स्टार्टिंग में मैंने इसका एड्रेस दे दिया है, प्लॉट नंबर वगैरह जो भी था वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा।
आप पॉज करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़े अफोर्डेबल प्राइस पे, अगर आप ट्राई सिटी में रहते हैं तो यहाँ से ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी अफोर्डेबल रेट पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की ऑलमोस्ट सभी तरह की आपको प्लांटर स्टैंड, मतलब ऑलमोस्ट एवरीथिंग आपको गार्डन रिलेटेड कुछ भी चाहिए, चाहे आपको सीड्स लेने हैं, फर्टिलाइज़र लेने हैं, कोकोपीट लेनी है, प्लांट्स लेने हैं, प्लांटर लेने हैं, प्लांट्स तो नहीं मिलते, बाकी सारा कुछ मिल जाता है। यहाँ पर Decor आइटम मिल जाते हैं, गार्डन रिलेटेड तो मिलते ही हैं। इनफैक्ट आपको होम Decor के बहुत सारे खूबसूरत से आइटम भी देखने के लिए मिल जाएंगे। और मैंने यहाँ से कई सारे होम Decor आइटम अपने घर के लिए परचेज़ भी किए हैं। जो आप सब मुझसे लिंक मांगते हो तो फिर मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता है लिंक देना। जो लिंक होते हैं वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर देती हूँ, तो जो भी पॉसिबल होंगे वो मैं आज भी ऐड कर दूँगी। और जिन चीज़ों के लिंक नहीं हैं इसके अंदर तो आप समझिएगा कि उसके लिए मैंने मतलब लोकल मार्केट से शॉपिंग की है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर फाइबर के प्लांटर भी हैं और plastic के प्लांटर भी हैं। ये वाला जो देख रहे हैं ये फाइबर का प्लांटर है और बराबर में नीचे जो देख रहे हैं वो plastic का प्लांटर है। अब फाइबर के और plastic के प्लांटर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। plastic वाला प्लांटर जो था वो मुश्किल से 300-400 रुपये का था और फाइबर वाला प्लांटर जो था वो 2400 रुपये से स्टार्ट था। तो आप देख सकते हैं, बस शाइन का ही थोड़ा फ़र्क है और क्वालिटी का फ़र्क होता है वैसे तो। तो यहाँ पर देखिए फाउंटेन भी हैं काफ़ी सारे और डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के गमले हैं, आपको आर्टिफिशियल ग्रास मिल जाएगी। ये सारे फाउंटेन लगे हुए हैं। ये देखिए, जो भी ट्रेंडी सामान होता है ना, आप अगर ढूंढेंगे तो आपको आपकी लोकल मार्केट में सब कुछ मिल जाएगा। तो अगर आपको यहाँ पर से कुछ लेना है तो एड्रेस मैंने आपको दे दिया। ये देखिए, यहाँ से ही मैंने लिया था, जो अपने बेडरूम के लिए Decor पीस लिया था, बट वो उस टाइम पर ये अम्ब्रेला वाला नहीं आया था, थोड़ा सा डिफरेंट है। और ये देखिए, ये अमेज़ोन पर भी मैंने देखे थे, ये विक्ट्री साइन जो है, ये जितने भी Decor आइटम मैं देख रही हूँ ना यहाँ पर और आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ, ये 99% Decor आइटम आपको अमेज़ोन पर मिल जाएंगे, लेकिन जस्ट डबल रेट पर। तो अगर आप अमेज़ोन पर ढूंढेंगे तब वहाँ पर भी मिल जाएंगे ये सारी चीज़ें। और यहाँ पर मुझे तो लोकल मार्केट में मिल जाती हैं तो मैं यहीं से ले लेती हूँ। अब ये देखिए, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फाउंटेन, बहुत तरह के फाउंटेन हैं। आप अपनी बैल्कनी के हिसाब से या गार्डन के हिसाब से बड़ा या छोटा ले सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ पर ना मैंने ये डॉग का एक मतलब शो पीस देखा, जो कि अगर घर बड़ा है तो आप मेन गेट के बाहर भी <laughs> इसको रख सकते हैं, घर के अंदर एज अ Decor पीस रख सकते हैं। बिल्कुल रियल लग रहे हैं।
तो मार्केट से आने के बाद में मैंने झटपट से बनाया है लंच, और आज लंच में बनाया है मखाना मेथी और बहुत ही यम्मी बनी थी। आपके साथ में Recipe शेयर करूंगी, अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बस झटपट से ये लंच बनाया है, सैलेड कट कर दिया है और अब मैं लंच बना करके, क्योंकि हस्बैंड भी आ गए हैं, अन्वेषा को भी भूख लगी है, तो अभी लंच बना रही हूँ। और लंच बनाने के बाद में आपको शेयर करूँगी कुछ मैंने नई शॉपिंग की है अपने किचन के लिए और अपने घर के लिए, वो आपके साथ में अभी दिखाऊंगी।
तो लंच का कार्यक्रम हो गया है और मैंने पी है चाय, क्योंकि मैं दिन में लंच नहीं करती हूँ। अभी आपके साथ में एक चीज़ शेयर करती हूँ जो मैंने अपने किचन के लिए और घर के लिए मंगाई है। और आप सबको मैंने शॉर्ट्स पे शेयर किया था ना कि मैंने कुछ ऑर्डर किया था और मुझे कुछ और मिला, तो वो फाइनली अभी अभी आया है। तो मैंने अभी ओपन करके अनबॉक्सिंग की नहीं है, आप ही के साथ में अनबॉक्सिंग करूंगी, देखती हूँ कैसा आया है अभी। तो चलिए देखना चाहेंगे आप क्या क्या मंगाया है। एक चीज तो मैंने मंगाई है किचन के लिए और एक चीज मंगाई है मैंने घर के लिए, ठीक है। तो वो दोनों चीजों की अनबॉक्सिंग आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। और दूसरी चीज, अभी मैंने प्लांट की रिपोर्टिंग नहीं की, लगभग 4 से 5 दिन हो गए हैं, क्योंकि एक तो टाइम भी नहीं मिल पाया, दूसरा प्लांटर नहीं थे, प्लांटर लेकर के आई और फिर उसके बाद में कोकोपीट अभी लेकर के आई हूँ। तो कल होपफुली मैं इसकी रिपोर्टिंग करूंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम अगर मैं प्लांट्स को ऐसी छोड़ दूंगी तो मेरे प्लांट्स जो हैं वो ख़राब हो जाएंगे। फिलहाल अभी मैं आपके साथ में एक चीज़ शेयर कर रही हूँ और फिर उसके साथ में शेयर करूंगी एक बहुत ही अच्छी वाली Recipe जो आप बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़ों को भी दे सकते हैं। बड़ों को देंगे तो हेल्दी वर्जन में बनाइएगा और बच्चों को देंगे तो टेस्टी वर्जन में बनाइएगा। तो दोनों ही तरीके मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। और ऐसी Recipe है ना कि आप उसको बना करके रख दो और कभी भी खा सकते हो। और वैसे तो गर्मियों की Recipe है, लेकिन हम लोग तो सर्दी में भी इतने अच्छे अच्छे फ्रूट आते हैं तो मैं बना लेती हूँ, तो आपके साथ में शेयर करूंगी। और मैं बनाऊंगी अभी फ्रूट क्रीम, बिल्कुल बाजार वाली। तो चलिए पहले दिखाती हूँ मैंने क्या लिया है। मैंने रिप्लेसमेंट में डाला था और मैंने आप सबके साथ में शेयर किया था कि जब आएगा दूसरा तो मैं आपके साथ में शेयर करूँगी, है ना। तो आप ही के सामने अनबॉक्सिंग कर रही हूँ और my God, मैं आपको बता नहीं सकती, ये देखने में अभी खोला नहीं है लेकिन बहुत अच्छा आया है। ये देखिए कितना खूबसूरत सा है ना, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है ये। और ये है ओरिजिनल जो मैंने देखा था वेबसाइट पर। ये देखिए
ये पेयर जो एलिफेंट का है ये काफ़ी क्यूट है और ये सेम वैसा ही मुझे मिला जो मैंने देखा था। और दूसरी चीज़ मैंने अपनी किचन के लिए मंगाई है ये कंटेनर, जो कि लीक प्रूफ है और बहुत अच्छे मुझे लगे ये देखने में, तभी मैंने ऑर्डर किए थे। लेकिन ये जब आए मुझे मिले हैं, रिसीव हुए हैं, तो उसके बाद में देखने में ये और भी ज़्यादा अच्छे हैं, मतलब कि वेबसाइट से ज़्यादा अच्छे मुझे रियलिटी में लग रहे हैं देखने में।
क्योंकि ये बिल्कुल जो कहते हैं ना लीक प्रूफ, तो इसका लीक प्रूफ जो है वो उसके लिड से पता चल रहा है। ये 3 का सेट है 299 का, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पर है ये, तो मुझे तो बहुत अच्छे लगे। और ये मैंने लिए फ्रीज़र के लिए, फ्रीज़र में रखिए, फ्रिज में रखिए, अपने घर में कुछ भी ग्रॉसरी सूखा आइटम रखने के लिए ले सकते हैं। क्योंकि मेरे कांच के कई कंटेनर टूट गए हैं तो मैंने ये वाले लिए हैं इस बार, क्योंकि ये थोड़े से अनब्रेकेबल होते हैं। पॉश प्लास्टिक वेयर से मैंने ये ऑर्डर किए थे और इनकी क्वालिटी ये है कि एक तो ये एयर टाइट है, लॉक फिट है, स्टैकेबल हैं और ये स्पेस को जो है वो सेव करते हैं। अनब्रेकेबल जैसे कि मैंने आपको बताया, फूड ग्रेड है और BPA plastic free हैं। और सबसे अच्छी बात क्या, इंडिया में बने हुए हैं। तो मैंने इसको टेस्ट करके भी देखा, जैसे कि कंपनी ने दावा किया था। वैसे तो मुझे इसमें कोई गीला लिक्विड वगैरह रखने की ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो यहाँ से आया है, ऐसा लिखा है तो चेक करके देख लेती हूँ। तो मैंने इसके अंदर पानी भर के ना, पानी को उल्टा करके देखा तो बिल्कुल भी मतलब लीक नहीं हुआ। तो मुझे लगा कि हाँ मतलब जो चीज़ है वो ठीक है। तो फ़िलहाल मैं इसको ड्राई आइटम रखने के लिए यूज़ करूँगी। अब ये तो मैंने कर लिए हैं, अब मुझे अच्छे लगे हैं, अगर आपको भी अच्छे लग रहे हैं तो Link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लेना। तो दोनों ही चीज़ों के Link दे दूँगी, एलिफेंट का भी और इसका भी। और ये देखिए, ये इसका लिड है जिसके बारे में मैं बात कर रही थी। इसको बिल्कुल दबा करके ना ये वैक्यूम सा बन जाता है, जिसकी वजह से पानी की एक बूंद भी नहीं दिखती है।
मुझे तो अच्छे लगे ये कंटेनर, बाकी आपको अगर पसंद है तो Link दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और इसका भी मैं Link दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए अभी बनाते हैं अपनी बढ़िया सी Recipe फ्रूट क्रीम, और उसके बाद में मुझे जाना है मार्केट क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम है। उसके बाद में शाम का रूटीन शुरू हो जाएगा। तो बस ऐसे ही भागते दौड़ते दिन निकल जाता है, पता ही नहीं चलता कि कब दिन शुरू हुआ और कब दिन खत्म हो गया है। रात को बैठ करके एडिटिंग करनी होती है तो उसमें भी काफी लेट हो जाता है, तभी आपके पास टाइम से वीडियो पहुंच पाता है। टाइम से तो नहीं पहुंच रहा है वैसे आजकल। अगर मैं रात को बैठ करके एडिटिंग करती हूँ ना, तब आपके पास 11:30 बजे तक वीडियो मॉर्निंग में पहुंच जाता है, और अगर वीडियो सुबह शुरू करती हूँ 1 बजे आपको वीडियो मिल पाता है। तो बस ये थोड़ा सा टाइम सुधारना है, तो आपके पास 11:30 से 1 बजे तक अब वीडियो आएगा ही आएगा।
मैं जो फ्रूट क्रीम बना रही हूँ उसके लिए मैंने लिया है लगभग 500 ग्राम दही, इसमें से थोड़ा कम लेंगे हम। ये मिक्स ड्राई फ्रूट हैं जो कि मैंने चॉप कर लिए हैं, जिसमें काजू, बादाम, अखरोट है और किशमिश ये अलग है। ये है जायफल का पाउडर, जो जायफल होता है ना
ये वाला तो इलायची पाउडर है, ये है जायफल का पाउडर, ये हरी वाली इलायची का पाउडर है, ये जायफल का पाउडर है, ये है क्रीम। और सबकी क्वांटिटी ना हमें इस तरीके से रखनी है अपने ज़्यादा टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि ये फ्रूट क्रीम है इसलिए इसके अंदर कोई ऐसा तो है नहीं कि बहुत ज़्यादा कोई इंग्रेडिएंट कम पड़ेगा, क्योंकि शुगर अपने हिसाब से डालना है। फ्रूट्स जो हैं वो अपने पसंद के लेने हैं। मैंने यहाँ पर लिए हैं पाइनएप्पल, एप्पल और यहाँ पर मैंने ऑरेंज लिया है, इसके सीड्स निकाल दिए हैं और इसको चॉप कर लिया है। यहाँ पर लिया है चीकू। तो जितना बड़ा आपको पीस रखना है उस हिसाब से आप इसको चॉप कर सकते हैं। मैंने थोड़े छोटे छोटे करके चॉप किए हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर जायफल का पाउडर जो है, ये हरी इलायची का पाउडर है, ये है लगभग 1 चम्मच, छोटा वाला चम्मच, और ये भी एक छोटा चम्मच है। ये है जायफल का पाउडर यानी नटमेग का पाउडर। ये मैंने पाउडर शुगर ली है वाइट वाली, आप चाहें तो ब्राउन शुगर या जो भी आपको मीठा चाहिए वो वाला आप मीठा ले सकते हो। तो ये सारी चीज़ों से बनाएंगे हम फ्रूट क्रीम। मैं लगभग 400 ग्राम दही लूँगी, इसमें थोड़ा सा रोक दूँगी। को मैं पहले अच्छे से ना मिक्स कर लूँगी, बिल्कुल लम्स फ्री होने तक। इसको विस्क करना है हमें, इसके अंदर ना लम्स ना रहें क्योंकि क्रीमी टेक्सचर चाहिए हमें, और अगर इसके अंदर लम्स रहेंगे या गांठें जैसी लगेंगी ना फिर वो टेस्ट नहीं आएगा। इसके अंदर डालूंगी मैं पाउडर शुगर। तो पाउडर शुगर डालनी है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा मीठा डाल सकते हैं, कम पसंद है कम डाल सकते हैं। इसके बाद में हरी इलायची पाउडर, जायफल का पाउडर यानी नटमेग पाउडर एक एक चम्मच डाला है ये मैंने, किशमिश, इन सबको करेंगे मिक्स। मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रूट, ये डाल दिए हैं मैंने चीकू, और यहाँ पर डाले हैं मैंने ये ऑरेंज, पाइनएप्पल। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग या आपकी पसंद के अकॉर्डिंग सारे फ्रूट ले सकते हैं। ये डाल दिए एप्पल, और इनको डालने के बाद में लास्ट में डाल रही हूँ मैं क्रीम। और ये क्रीम मैंने 1 कप ली है या 1 कटोरी ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आपको ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर चाहिए तो क्रीम आप ज़्यादा लें, अगर आपको हेल्दी वर्जन ज़्यादा चाहिए तो क्रीम थोड़ा कम लें और दही उसमें ज़्यादा लें, थोड़ा सा खट्टापन भी आता है ना, फिर अच्छा लगेगा। इसके ऊपर से थोड़ा सा जब आप सर्व करेंगे ना तो नटमेग पाउडर थोड़ा सा ऊपर से भी आप स्प्रिंकल कर सकते हैं, वो देखने में अच्छा लगता है। टेस्ट तो जो है वो इसमें आ गया है। क्रीम थोड़ी कम लग रही है तो थोड़ी सी और डाली है मैंने इसमें। करूँगी इसको मिक्स हल्के हाथ से, जिससे कि जो हमारे चीकू हैं वो बिल्कुल चटनी ना बन जाए उनकी।
मैं इसके अंदर जो हमारे मिक्स्ड ड्राई फ्रूट थे ना वो डाल रही हूँ, थोड़े से इसके अंदर डाल रही हूँ और थोड़े से मैं गार्निश के टाइम पर डालूंगी।
तो यहाँ पर मैंने बहुत ही सिंपल इजी लेकिन खूबसूरत सी प्लेटिंग कर दी है। मेरे पास आइसक्रीम बाउल थे तो मैंने इसी के अंदर यहाँ पर सर्व किया है। अदरवाइज़ कोई खूबसूरत से डेजर्ट बाउल में अगर इसको सर्व किया जाए तो ये और भी ज़्यादा यम्मी दिखेगा भी और खाने में तो यम्मी है ही। तो चलिए मैं अन्वेषा को दे करके आती हूँ और पहले पूछती हूँ अन्वेषा का रिव्यू या अन्वेषा का रिएक्शन देखती हूँ कैसा है।
कैसा बना ऑनेस्टली बताओ।
सच में बहुत टेस्टी बना है, जैसे शादियों में नहीं मिलती फ्रूट क्रीम वैसे।
अच्छा, शादी वाली फ्रूट क्रीम है ये। कितने नंबर?
10 on 10।
10 on 10। इस बार पूरे पूरे A+ नहीं मिलेगा मुझे?
हाँ, A++।
<laughs> चलो एंजॉय करो। 7:30 हो रहे हैं और मैं कहीं गई हुई थी। अब पहले बैठ करके पीऊंगी एक कप चाय और उसके बाद मैं करूंगी प्लांट रिपोर्ट। तो अभी थकान हो रही है, कुकिंग भी करनी है, प्लांट भी रिपोर्ट करना है। तो आज का वीडियो इतना ही रख रही हूँ। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.